patriji के 5-Fingers Concept है, ये बहुत महत्वपूर्ण है देखने के लिए हमारे दिनचर्या में हम क्या-क्या चीज़ों को बहुत बारीकी से अपने जीवन में इम्प्लीमेंट कर सकते हैं ताकि हम ये जो गठबंधन है हमारे कार्य कारण संबंध से कहीं ना कहीं पे हम इससे ऊपर उठ सके। तो सबसे पहला है नॉन जजमेंट, यानी कि किसी के ऊपर भी अपनी विशेष टिप्पणी देने की आवश्यकता नहीं है। हाँ, बहुत सारी चीज़ें हमारे फिज़िकल रियलिटी में, हमारे परिवार में भी होता है, समाज में भी होता है, जिस शहर में रहते हैं हम शहर का भी होता है। और दिन में आप देखिएगा, आप अपने विचारों में और वाक में आप जागरूकता पैदा करिए कि आप दिन में कितने बारी किसी और के लिए या अपने बारे में भी अलग-अलग अलग विचारधारणाएं बना के रखे हैं। अगर कोई आपके सामने आया और आप उसको किसी वेशभूषा में देखते हैं तो आपके मन में किस प्रकार के विचार उत्पन्न हो रहे हैं उस पर्सन को देखकर, ये भी कहीं ना कहीं पे हमारे लिए कर्म बन जाता है। तो इसीलिए जब हम मौन का प्रैक्टिस करते हैं तो मौन is not just about becoming silent in our words, हमारे मन में भी जो भी विचार आ रहे हैं उसके प्रति भी हमें शांत होना है। तो सबसे पहले इन 5-Fingers Concept में अगर हम इस कर्म के गठबंधन से कहीं ना कहीं पे ऊपर उठना चाहते हैं, first thing is non judgement, यानी कि किसी और को जज ना करे, किसी और के ऊपर अपना उंगली उठा के वो ऐसा क्यों है ना करे, because चार उंगलियां वापस आपको खुद ही देख रही हैं। तो आपको ये देखना है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा अपने विचारों में मौन का अभ्यास करें। सो अगर हम अपने जीवन में नॉन जजमेंट का सूत्र अपनाना चाहते हैं तो सबसे पहले जो मैं भी खुद अपने जीवन में प्रैक्टिस कर रही हूँ अभी, वो है साइलेंस रहना। जब भी आपके विचार में या आपके मुख से आप, आप एक्सपीरियंस, आपकी जागरूकता बढ़ रही है और आपको लग रहा है कि आपके मुंह या आपके थॉट्स में ये विचार आ रहे हैं जहाँ पर आप जाने अनजाने में उस पर्सन को जज कर रहे हो, वहाँ पर आप मौन का अभ्यास करना शुरू करें। बिकम अवेयर कि अच्छा ऐसे थॉट्स आ रहे हैं, अपने आप को जज नहीं करना कि हमारे अंदर ऐसे सोच विचार क्यों आ रहे हैं। बट येस, बहुत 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 कंडीशनिंग की वजह से ऐसे हमारे मन के अंदर अगर विचारधारणा है, जैसे जैसे हम आंखें बंद करके सांसों के ऊपर ध्यान लगाते हैं और हमारे विचार इधर उधर आते हैं, वापस हम अपने पुनः अपने ध्यान को अपने श्वास पे लगाते हैं, वैसे ही जागरूकता में भी, खुले आंखों में भी कोई भी सिचुएशन, कोई भी परिस्थिति जहाँ पर आप, आप अंदर से ट्रिगर हो रहे हो कुछ जज करने के लिए, जाने अनजाने में, immediately you take a step back and say okay, मैं इसको एक न्यूट्रल तरीके से देखना चाहती हूँ। दूसरा चीज़ है नॉन इंटरफियरेंस, यानी कि किसी के निजी मामले में हस्तक्षेप ना करना। ये एक बहुत ही ट्रिकी पार्ट है और कोई आपको बता नहीं सकता है। अक्सर बहुत सारे हमारे ऑडियंसेस में जब हम क्लासेस लेते हैं वो बोलते हैं कि पेरेंट्स बताते हैं कि क्या मुझे बच-, अपने बच्चों को बताना चाहिए कि उसको पढ़ाई करना चाहिए, क्या मुझे उसको गाइड करना चाहिए जब मुझे दिख रहा है कि वो अलग दिशा में जा रहे हैं। ये जो patriji का, patriji ने बताया है आपको क्या करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, ये आपको तभी पता चलेगा जब आप अपने अंदर झांक के देखेंगे कि आपकी इंटेंशन क्या है अपने बच्चे को बताने के लिए वो कार्य।